Hi honey bees welcome to coffee bee so Mira road की सेलिब्रिटी यानी कि द भालू अप्पी जो है मीरा रोड में पहुँच चुकी है। और भालू अप्पी ने क्या टाइटल रखा? बैक टू बे वाह। बैक टू बे अच्छा ये मुंबई को ना बहुत सारे लोग ऐसे लिखते हैं कि बे क्योंकि मुंबई जो है वो समुंदर से घिरा हुआ है। बे जो है वो ऐसा पानी वाले एरिया को भी बोला जाता है और जो अपना ये क्या बोलते हैं, जो बिल्डिंग वगैरह है, जहाँ पे पार्किंग वगैरह की व्यवस्था होती है, उसे भी बोला जाता है। तो भालू अप्पी ने ना कूल देखने के लिए मुंबई को बे लिखा है, लेकिन गलत लिख दिया। बी ए वाई वाला नहीं बी ए ई वाला। अब जो बी ए ई वाला बे होता है, वो आपके पार्टनर के लिए लिखा जाता है है ना? आप जो है प्यार से बहुत सारे लोग जो रहते हैं, वो अपने पार्टनर को बे बुलाते हैं। बेब और बेबी का जो है मिक्स करके बे बना हुआ है। तो वो वाला तो भालू अप्पी को लगता है कि मैं ऐसे लिख देती हूँ तो मैं बहुत ज़्यादा कूल लगूंगी। तो कूल दिखने की जो है बहुत बड़ी जो है नाकाम कोशिश की है भालू गधेड़ी अप्पी ने। अनन्या पांडे की तरह ये भालू अप्पी अगर देखा जाए तो उसने वो सीरीज देख कर ये जो ये करा है बे वाला, तो जैसी अनन्या पांडे वैसी भालू अप्पी। अनन्या पांडे जो है वो बॉलीवुड जगत की भालू अप्पी है। वो होता है ना कि भाई अल्लाह मेहरबान तो गधा पहलवान, तो भालू अप्पी और अनन्या पांडे जो है वो दोनों ही सेम ही है, एक ही थाली की चट्टी बटिया। लेकिन अनन्या पांडे जो है उसके पिताजी ने स्ट्रगल किया था बहुत ज़्यादा, उन्होंने मेहनत की थी, अपना नाम बनाया। हाँ, वो मेन स्ट्रीम हीरो नहीं बन पाए, लेकिन मेहनत करी थी और अच्छी इन्वेस्टमेंट के चलते, और उस टाइम पे जो है प्रॉपर्टी की इतनी ज़्यादा मतलब रियल एस्टेट जो है उतना ज़्यादा एक्सपेंड नहीं था, जिस वजह से कम प्राइस में उसको जो है जहाँ पे रहते वहाँ पे घर वगैरह ले लिए तो ईजी पड़ गया। और पैसा तो बहुत होता है बॉलीवुड वालों के पास, क्योंकि उनको फिर इवेंट वगैरह में भी बुलाया जाता है। अगर नए टावर भी बनते हैं ना तो उन लोगों को खाली दस मिनट के जो है अच्छे खासे पैसे पे किए जाते हैं। बोरीवली में मैं मेरे पापा के साथ गई थी, वहाँ पे करिश्मा कपूर आई थी। अब सबको लगता है कि करिश्मा कपूर जो है अब तो घर पे ही बैठी है, लेकिन खाली वो आई थी पाँच मिनट के लिए और उसने एक करोड़ रुपए चार्ज किया था खाली रिबन काटने के। सोचो, रिबन काटने के उसने एक करोड़ रुपए चार्ज किए थे। तो ये लोग ना ऐसे कमाते हैं। इन्फ्लुएंसर्स के केस में ऐसा रहता है कि इन लोगों के पास काम नहीं रहता तो ये यूट्यूब पे आ जाता है या तो इंस्टा पे नाचना गाना शुरू कर देते हैं, जैसे कि हमारे संध्या बिंदनी, अहम जी, ये सब। तो ये लोग इस तरीके से पैसा कमाते हैं, किसी ना किसी तरीके से कमाते रहते, इवेंट करके, ये करके, वो करके। और बहुत सारे लोग जिनकी इतनी ज़्यादा फेस वैल्यू नहीं रहती और इतने ज़्यादा पॉपुलर नहीं रहते, डिमांड में नहीं रहते, तो वो उर्वशी रौटेला और अमीषा पटेल वाले काम करते हैं। अब समझ जाओ क्या काम। देखा आपने कैसे चेहरा उसका फूला फूला हो गया था, एकदम खुशी के मारे फूल गया था पूरे रसगुल्ले के तरह। फ्रेंड्स, हम ना यहाँ पे हमेशा आते आया करते, नान तुम बताओ ये वही वाला कंपार्टमेंट है क्या? तो नान कहता हाँ वही है। तो कहती थी फ्रेंड्स हमें ना निशानी बनानी चाहिए थी, हम तो बचपन में भी निशानियां बनाते थे। वो जब आप जाते हो ना ताजमहल देखने, तब वहां पे लिखा हुआ होता है ना गुटका किंग लव्स गुटकी, ये यही लोग करते हैं।
पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाने का काम ये भालू जैसे लोग ही तो करते हैं, है ना। ताजमहल के मैं देखी भाई, मैं इतनी निराश हो गई, कौन है भाई ये? <laughs> तो तुम्हारे प्यार, इतना ज़्यादा प्यार है तुम्हें तो तुम बनाओ उसके लिए भाई, ये क्यों पब्लिक प्रॉपर्टी की ऐसी तैसी कर रहे हो? सेम मैंने राजस्थान में भी देखा था कि वहाँ पे आप कहीं पे भी जा रहे हो, वहाँ आप नाम लिखा हुआ है, अरे भाई क्यों बिगाड़ रहे हो? थोड़ी सी भी मैनर्स नहीं रहते। और ऐसे इन्फ्लुएंसर इस बात को जो है हंसी खुशी से प्रमोट करते हैं कि हम तो बचपन में भी ऐसा करते थे, मैं और भाई जब आते, जनाब तो जो है ना इस वक्त पे सबसे ज़्यादा डरे हुए इंसान होंगे कि बहन तो अगर गिर रहे तो तू तू तो अपना खाली बोला कर, मुझे मत शामिल कर, मुझे अपनी टीम में मत लिया कर, बार बार <laughs> मीठा गुटखा ये गुटखा उसमें। जनाब को क्लैरिफिकेशन देनी पड़ी थी कि ये तंबाकू वाला गुटखा नहीं है जो मेरे जीजा खाते हैं ना, गुटखा किंग जीजा, वो वाला गुटखा नहीं है, मीठा गुटखा रहता है, इसमें खाली जो है मीठा मीठा ऐड किया हुआ है। तो जनाब को क्लैरिफिकेशन देनी पड़ती है क्योंकि ये तो गधी है, जनाब को भी साथ साथ गालियाँ पड़वाएगी। तो अब ये ना भाई को भी हर बात में शामिल कर लेती है कि फ्रेंड्स मैं और भाई जो है साथ साथ आते थे तो हम लोग भी ऐसी निशानियाँ छोड़ के जाते थे। तो ये कोई अच्छी बात नहीं है, पब्लिक प्रॉपर्टी को डैमेज करना कोई अच्छी बात नहीं है और ये कोई प्रमोट करने वाली बात नहीं है। फिर उसके गधे फैंस भी बोलते हैं हाँ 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 बालू अभी हम भी ये सब करते थे। अरे शर्म करो, तुम्हारे घर की प्रॉपर्टी खराब करो ना, क्यों पब्लिक प्रॉपर्टी को डैमेज करते हो और फिर प्राउडली बताते हो। अच्छा फिर ना घर पे आकर बताती है कि फ्रेंड्स हमने तो ये क्लिप इसलिए डाली थी भोपाल वाली क्योंकि अम्मी की बहुत ज़्यादा मेमोरीज है। मेमोरीज क्या होते हैं पागल, बेसिक प्रोनाउंसिएशन तो सीख जाओ। मेमोरीज है फ्रेंड्स, तो इतनी ज़्यादा तुम्हारी अम्मी की मेमोरीज है, मेमोरीज है, तो अम्मी जाती क्यों नहीं कभी, है ना? कहती है हमें बहुत अच्छा लगता है भोपाल, हमें अच्छा लगता है, हम जरूर आएंगे, दो दिन के लिए आएंगे, लेकिन आएंगे जरूर। अब देखिए पिज्जा नान का स्कूल है वरना आ जाते थे। अरे आंटी आप क्या काम करते हो, पिज्जा नान का स्कूल है या जो भी, आप क्या ही काम करते हो? वो जो खाना बनाने वाली आती है वो खाना बना देती है, पति देव का खाना तो वैसे भी बहू रानी बना ही रही है, बना ही रही है ना, वो तो वैसे भी बना रही है। देखो वो चाहती थी तो जो खाना बनाने वाली दीदी से बनवा सकती थी, लेकिन उसने बनाया ना तो बना लेती थी। लेकिन शर्मिली को ना अच्छा नहीं लगता, ना गांव जाना अच्छा लगता है ना भोपाल में अच्छा लगता है। अगर इतना ही किसी को अपने वतन से या तो अपने होम टाउन से प्यार होता है ना तो वो आता ही नहीं भाई मुंबई से, क्या ही है सोचता है वहाँ पे अपने लोग हैं, यहाँ तो एक बिल्डिंग में घुस के बैठना है ना, किसी को तुम जानते हैं ना तुम लोग जो है किसी से मेल मिलाप करते हो, तो क्या ही है। जिस इंसान को अपने होम टाउन से प्यार होता है ना वो वहाँ पे जाने के बहाने ढूंढता है, वहाँ पे जाने के बहाने ढूंढता है, ना कि ना जाने के बहाने ढूंढता है कि भाई ऐसा है वरना आ जाएंगे हम, दो दिन के लिए आएंगे लेकिन आएंगे ज़रूर। अरे आंटी आपको तो मैंने देखा नहीं पिछले इंस्टाग्राम पे भी, पिछले दस साल से कभी भोपाल गए हो? मैंने नहीं देखा। भालू जाती रहती है कंटेंट के लिए, लेकिन आंटी जी नहीं जाते कभी भी ना। ये कैसा जो है अपने होम टाउन के लिए प्यार है या बहन के लिए प्यार है? क्योंकि आंटी जी ना अब अपने आप को जैसे कि भालू भी एक हो गए ना, ऐसा बिहेव करती है जैसे सिल्वर स्पून के साथ पैदा हुई थी।
सेम आंटी जी भी ऐसा कर रहे हैं कि वो बहुत ज़्यादा अमीर है, वो क्यों जाएगी, उसकी तो जो है रेपुटेशन कम हो जाएगी, है ना, उसका रुतबा कम दिखेगा। इसीलिए तो ना गांव में वो किसी से मिली, या तो गांव में किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं है जो कर्म कांड किए हुए हैं, तो किसी से भी मिली नहीं वो, गांव में भी और भोपाल में भी। अब वो कारण तो शर्मिली जी खुद जाने कि क्यों नहीं, लेकिन भालू अप्पी का ये कहना कि वो जड़ों से जुड़े हुए, रूट से जुड़े हुए, बिल्कुल भी नहीं। भाई मेरी मम्मी जो है वो हमारे होम टाउन जाने के बहाने ढूंढते हैं, मैं जाऊं क्या, मैं होम यहाँ ये है, उसकी इंगेजमेंट है, उसकी शादी है, उसके उधर वास्तु पूजा है, ये है वगैरह, अरे बहाने मारते हैं भाई, हमें रोकना पड़ता है कि नहीं बहन अभी तुम आए हो एक महीने पहले ही, नहीं जा सकते हो, तो हम उनको रोक के रखते हैं कि ना जाए वो। और यहाँ पे तो बहाने हैं और दिखावा ऐसे करना है कि होम टाउन से बहुत प्यार है, जड़ों से जुड़े हुए। अरे तुम्हारी जड़। फ्रेंड्स ऐसी बात नहीं है, अम्मी को बहुत मोहब्बत है, अम्मी की मोहब्बत के खातिर ही तो जो है हमने मौदाहा में शादी की ताकि अम्मी को सब इज्जत दे। फ्रेंड्स आप क्यों ऐसा करते रहते हो, हम हमारे नाम मत जोड़ा करो, हमारे नाम बिल्कुल मत जोड़ो, हम बिल्कुल मोहब्बत नहीं है, हमें अपना अपने गांव से मोहब्बत है ना भोपाल से मोहब्बत है, इसलिए हमने अपने सानू की जो है एक तलाकशुदा औरत से जो शादी करा दी, क्योंकि हमें बम्बई आना था, हमें बम्बई का पास चाहिए था। और हमारी बहू ने बोला था, सानू ने भी बोला था कि जैसे ही शादी हो जाएगी हम आप सबको बम्बई लेके आ जाएंगे, पीपी का जो है सबका ख्याल रखेंगी, इसलिए हमने बोला कि ठीक है सानू ही तो है, शादी तो कर रहे हैं, क्या हो गया है, डिवोर्स ही है तो क्या हो गया, हमने भी तो दो शादी की है, तो क्या हो जाता है दो शादी करने में। अब हमारी बेटी भी दो शादी कर लेगी, निकम्मा दामाद है इस तरह। अम्मी हमें मत बोलो ये सब, हम गुटकू से बहुत मोहब्बत कराते हैं, उन्होंने तो हमारा रिचार्ज कराया था। अम्मी आप क्यों ऐसी बातें करते हो, हमारी मोहब्बत जो है वो स्वर्ण पन्नों पे लिखी जाएगी, स्वर्ण अक्षरों में। सॉरी अम्मी। देखो बेटा मुझे नहीं लगता कि तुम्हें शादी ज़्यादा टिकेगी, अब हमें ऐसा लगता है, अम्मी को ऐसा लगता है। देखो अम्मी ये बहाने होते हैं खाली, ठीक है, कि जो हम दे देते हैं कि अम्मी की मोहब्बत के खातिर करना पड़ता है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, ये हमारी मनगढ़ंत कहानियां होती जिन्हें हम आपका नाम दे देते। अब देखा पकड़ी गई, हम तो चालाकी पकड़ने के लिए नाटक कर रहे थे, हमें अच्छे से पता था कि तुम ऐसी ही हो, हैं, तो हमारा नाम चढ़ा देते तब कुछ नहीं, और हम थोड़े बहुत सूट मांग लेते हैं। एक बार मॉल में हमने डिमांड क्या करी कि हम मेकअप दिला दो, हमें सबके सामने जलील कर दिया। अम्मी तो मेकअप ही मांगती रहती है, तुमसे सौ गुना अच्छा हम आसान हुए, तो जाओ आप, अब हम नहीं कुछ भी लेकर देंगे, आप चाहिए भी नहीं, हमारा हिस्सा बनता है, हमें भी जो है पिज्जा नान की तरह अपना हिस्सा चाहिए। अ, कैसा हिस्सा अम्मी, जो बेटी का होता है तो माँ का होता, बिल्कुल नहीं, बेटी का होता है माँ का होता था तो तुम मौदा हमें तो सब कुछ बना ली। अम्मी का जो घर है सानू ने लेकर दिया है, हम सब समझ आता है लेकिन कुछ बोलते नहीं है। हम सानू सब, सानू बेटा बेचारा जो है वो भी परेशान हो गया, हमसे दूर हो गया, हमारा इकलौता बेटा है। आपको इकलौते बेटे की कुछ नहीं पड़ी थी अम्मी, इसीलिए आपने जो है भाई की शादी bhabhi से करा दी। आप मुंह मत खुलाइए, अगर हमारा भांडा फोड़ेगी, हिस्सा मांगोगी तो हम सब मुंह खोल देंगे। अब तुम्हारे जैसी बेटी किसी को ना दे।
अब वो तो देखो किस्मत किस्मत की बातें होती है कि किसको मेरी जैसी बेटी मिलेगी, बहू मिलेगी। अब बहू तो बिल्कुल भी नहीं मिलनी चाहिए। हमारी बहू देखो, हम आए तो हमारे लिए खाना बना के रखी। अब क्या ही बनाई थी खाना, दाल बाटी बनाई थी खाली अम्मी। अब वो तो हम भी अच्छे से बना सकते हैं, हम रेस्टोरेंट से मंगा सकते हैं, हम रेस्टोरेंट की मालकिन है। अब घर का खाना अच्छे से हमारी बहू बना देती है, तो मैं कुछ नहीं आता, तो मैं सास तो परेशान एकदम। देखा अम्मी, आप अपनी बेटी की भी सगी नहीं हो तो बहू की और बेटी की क्या ही होंगी। जाइए, हम आपसे बात नहीं करते। ओके टाटू। अच्छा थोड़ी थोड़ी बहुत स्माइल दे दो ताकि हम फ्रेंड लोगों को बता दें कि आपके साथ हमारी कितनी मोहब्बत है। बिल्कुल नहीं देंगे, देखना फिर हम आपकी शिकायत कर देंगे वो पानी की बाल्टी वाली। ओके टाटू, ये पार्ट तो मैं एडिट कर दूंगी, किसी को क्या ही पता चलेगा। हाय फ्रेंड्स, लो एफर्ट वाली भालू अप्पी के व्लॉग में आप सबका स्वागत है। तो पगलेट भाभी ने खाना बनाया है फ्रेंड्सू, अरे मोहब्बत के खातिर दाल बाटी बनाई है, खाली दाल बाटी बनाई, दाल चावल कितना सारा हम तो खिलाते हैं जब आते हैं तो खाली दाल चावल दाल बाटी बना के निपटा दिया फ्रेंड्सू। तो फ्रेंड्सू हम जा रहे हैं पुहान से मिलने, पापा से मिलने, भाभी से मिलने, भाई से मिलने, सबसे मिलने, फॉर्मेलिटी पूरी करने। अच्छा, इन माँ बेटी को शर्म नहीं आ रही होगी कि जब मैडम की मम्मी बीमार थी, ठीक है, एक वक्त का खाना भी नहीं दे पा रहे थे ये लोग कि ठीक है वहाँ पे खा लेना, अम्मी ने बनाया ही होगा, पापा के साथ जो बीमारों वाला खाना बना खा लेना, एक बार भी नहीं। उसकी बेटी ने जो है खाना ऑर्डर किया कि मैं मम्मी के लिए यहाँ से खाना ऑर्डर कर दूंगी, तुम वहाँ जाके मुझे बता देना। तो एक वक्त का खाना भी नहीं दे सकते। मैडम चाहे लाख बुरी सही, लेकिन खाना वाना सब बना के रखा था कि वो लोग आएंगे, रेस्ट करेंगे, थक गए होंगे। ये वाली सुविधा कभी भी मैडम को या मैडम की माँ को नहीं मिलती है, कभी भी नहीं। जब वो प्रेग्नेंट भी थी ना, घर में इतना ज़्यादा रेनोवेशन का आवाज़ आ रही थी, सब कुछ आ रही थी, जब लोगों ने जो है ना ताने मारना शुरू किया भालू को, तब जाके अपना घर दिया, वो भी दस पंद्रह दिन के। और अब जो है बच्चे बच्चा पता नहीं, देखो भालू को जब देखता है ना मम्मा मम्मा करने लगता है, मतलब भालू से इतना डरता है वो बच्चा, वरना वो खेलता है शर्मिली के साथ खेलता है, नान के साथ खेलता है, कभी भी वो मम्मा मम्मा नहीं करता। जैसे भालू को देखेगा मम्मा मम्मा करने लगेगा। भालू ने चिमटी काटी है, नक्की उसने चिमटी काटी है, तभी बच्चा जो है ना उससे डरा सहमा रहता है। और बच्चे को वो जो इलेक्ट्रिक केबल के पास कौन बैठाता है, वो जो लाइट होती है वो गर्म होती है, चाइनीज लाइट जो रहती है वो गर्म हो जाती है। तो अगर बच्चा जो है उस पर हाथ वगैरह रख दे और लीकेज अगर हो गई है, शॉर्ट सर्किट हो रहा है, तो शॉक भी लग सकता है बच्चे को। तो भालू भी जो है उसको लगता है कि बच्चा खेल नहीं रहा है, ना ही उसको आता है कि कैसे बच्चे को शांत करे, तो यही सब हरकतें करती रहती है। लेकिन बच्चा बहुत डरता है भालू को देख कर ही। अब भालू अपी जो है वैसे तो बोलती रहती है कि फ्रेंड्स आप लोगों ने भी बोला है कि हम बहुत ज़्यादा पतले हो गए हो, लेकिन भालू अप्पी को उसके ब्लॉग में देखो और जनाब मैडम के ब्लॉग में देख लो, ज़मीन आसमान का फर्क दिखेगा। भालू अप्पी जो है ना एडिटिंग करती है अपने आप को पतला दिखाने के लिए ब्लॉग्स में, वरना भालू अप्पी को अगर आप असल में देखोगे ना सामने से, इसको मैंने ओबरॉय में देखा था एक बार। अरे ये शुरू होते ही ख़त्म हो जाती है। हाँ स्किन इसकी बहुत अच्छी है, ये मैं बोलूँगी, झूठ क्यों बोलूँ। इसकी स्किन एकदम फ्लॉलेस है, लेकिन ये शुरू होते ही ख़त्म हो जाती है। जैसे आप देखोगे तुरंत ही खत्म हो जाएगा। और चलती जैसे पागलों की तरह, जैसे कोई पागल जो है ना उस पागल खाने के सीधा भाई एकदम भाई भाई कैसा, हाँ हाँ सर हिला हिला कर एकदम भागती रहती है, पता नहीं क्या इसकी ट्रेन छूट जाती है पागलों की तरह। और कपड़े तो एकदम लग्घर वघर अवस्था में जाती है। लग्घर वघर क्या होता है, एकदम मतलब बिखरा बिखरा सा जो रहता है ना उस तरीके से, ना कपड़े प्रेस किए हुए रहते हैं, ना ही जो है अच्छे से पहने होते हैं, खाली दुपट्टा जो है कनपट्टी के पीछे होता है, यही इसका हिजाब नकाब जो भी है यही इसका है। तो भालू अपी जो कहती रहती है ना, सब लोग बोलते हैं आप तो सामने से बहुत अच्छे लगते हो, कुछ भी सामने से अच्छी अच्छी नहीं लगती, शुरू होते ही खत्म हो जाती है और बहुत ओवरवेट दिखती है। जितनी ये अपने आप को एडिट करती है ना उतनी है नहीं, उससे भी ज़्यादा मोटी दिखती है। और जनाब मैडम के ब्लॉग में ही देख लो, अब तो इसके डार्क सर्कल्स भी आ गए हैं। हाँ जितनी इसकी स्किन यहाँ पे एकदम एकदम फेयर दिखती है ना, उतनी फेयर है नहीं है। लाइक येलोइश टोन है इसका, अंडर टोन येलोइश है ना कि पिंकिश है। ये जो बोलते हैं ना कि हमारे गाल पिंक हो जाते हैं, पिंक नहीं, इसका येलोइश अंडर टोन है। तो ये तो खाली एडिटिंग ही है भाई। और जितने लोग गए हैं वहाँ पे और मुझसे बात हुई है जिनकी इंस्टाग्राम पे, उन्होंने बताया कि भाई ये ना हैवी एडिटिंग करती है, अगर सामने से देखोगे ना इसके डार्क सर्कल्स है बड़े बड़े, लेकिन अपने ब्लॉग्स में एकदम अपनी स्किन को ये फ्लॉलेस दिखाती है। जब मैंने देखा था तब वो मेकअप होगा जो भी होगा, लेकिन फ्लॉलेस दिख रही थी। बट अब उसके डार्क सर्कल्स आ गए हैं क्योंकि रात रात भर तो जागती रहती है, तो ऐसा पूरा है। तो ये फेंकती रहती है कि फ्रेंड्स हमारा वजन घट गया है ना, सब लोग बोलते हैं अरे भाई तुम <laughs> तुम्हारा कहाँ से किस एंगल से दिखा दिख रहा है कि इसका वजन घट गया है। और आठ दिन में किसका वजन घट जाता है इतना ज़्यादा, और फर्क भी दिखने लगता है। चलो आपको फील होता है अंदर से, फील गुड होता है, ये जो एक्सरसाइज वगैरह करते हैं जिम जाते, अच्छा आपको अंदर से महसूस हो, इस वजह से ही लोग एक्सरसाइज करते हैं। बहुत सारा वजन तो घटाना होता ही है, बट आगे चल के वो घटता है, ठीक है। दो तीन महीने बाद आपको जो है ना भाई विजिबल फर्क दिखता है, ना कि आठ दिन में आपको फर्क दिखने लगता है। किसी को भी फर्क नहीं दिखेगा तुरंत ही। तो फेंको चंद एक नंबर की है। और कहते हैं फ्रेंड शीतल ने भी बोला कि हम जो पतले हो रहे हैं, हाँ वो पानी पूरी का जो है वही रिजल्ट आ गया है। जिम जाके जो पानी पूरी की डाइटिंग हो रही है ना, उसी का रिजल्ट है ये आपका। आपकी जो लचीली पतली सी काया, कमरा बना कमर जो हो रहा है ना, वो पानी पूरी का ही नतीजा है। आप वाह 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 वाह, क्या डाइट फॉलो कर रहे हो आप, जिम जाके सीधा पानी पूरी पार्टी, वाह। गुटका किंग के तो क्या ही कहने, गुटका किंग तो छोले पूरी खाता है, छोले भटूरे, सॉरी पूरी नहीं, वो भटूरा जो बड़ा पूरा रहता है वो, वाह क्या डाइटिंग है भाई। इनके, इनका जो जिम ट्रेनर है वो भी इनको कुछ बोलता नहीं होगा कि भाई ये सब नहीं खाया जाता, चट पचट फ्रूट्स खाओ, यही सब खाते हैं और बोलते हैं कि हमारा तो वजन घट गया। <laughs> बताओ भला, ये पागल है क्या, हमें समझ रहे, समझ नहीं आता। और नहीं फ्रेंड्स, ऐसी बात नहीं होती है। आ, देखो हम सेलिब्रिटी लोगों का अलग चलता है, हम एक दो ही गोलगप्पे खाते हैं फ्रेंड्स। तो मैंने मंगाई थी एक पूरी प्लेट भर के, लेकिन फ्रेंड्स उसमें खाली पानी था, कुछ भी नहीं था, आलू वगैरह खट्टा मीठा पानी कुछ नहीं था, सादा पानी था फ्रेंड्स। अब आप समझ लो हमारा दिल साफ है तो आपको हमारी बात माननी पड़ेगी, ठीक है ना। दिल साफ होना चाहिए, है कि नहीं फ्रेंड्स? ओके टाटू।
अच्छा ये कितनी बड़ी बेवकूफ़ है, कितनी बड़ी बेवकूफ़। इसके, इसने ना जब ये बोली थी ना कि भाई अम्मी की ख्वाहिश इसलिए मैंने क्लिप डाली, उनकी मेमोरीज है, उस टाइम पे आप उसका थोबड़ा देखो, साफ साफ पता चलता है कि भाई इसने जो है फाउंडेशन लगा रखा है, लिपस्टिक लगा रखा है और ये कब से उठ गई थी और रेडी भी हो गई है। उसका मतलब ये था कि वो रूम में ही था ही और उसे अच्छे से पता है कि गुटखा किंग कहाँ गया है। गुटखा किंग वॉशरूम में गया था, उसको पता था कि मोबाइल लेकर, मोबाइल की आवाज़ आ ही नहीं रही थी, वरना हमें भी आती ना, आ, कहाँ से आवाज़ आ रही थी झूठी। तो कहती बेबी बेबी तुम कहाँ हो बेबी, अरे तेरा बेबी भाड़ में गयो जा तू पण। मतलब गुटखा किंग लिटरली ये बोला था कि फ्रेंड जितना सुकून जो है बाथरूम में मोबाइल चला के आता है ना, उतना सुकून कहीं नहीं आता है। <laughs> गई भैंस पानी में। भालू अप्पी ने इतना खर्चा किया, इतना कुछ किया गुटखा किंग के लिए, खुशामदीद नाम का खिलौना भी लेकर दे दिया ताकि वो टिका रहे यहाँ पर और उसको फील you know अंदर से फील आए मालिक वाला। इतना कुछ किया लेकिन गुटखा किंग को सुकून भालू अप्पी के साथ नहीं मिलता, टॉयलेट में मिलता है, वो भी सुसु पॉटी करते टाइम फ़ोन चलाते हुए। सुसु पॉटी करते टाइम आप फ़ोन चलाते हो, वहाँ पे बैक्टीरिया जमते हो और क्लीन तो करते ही नहीं होंगे वहाँ, जो बैक्टीरिया वगैरह छी छी छी। और वही हाथ से फिर खाना पीना भी खाते हैं। मोबाइल की स्क्रीन तो क्लीन करते ही नहीं होंगे ये लोग, मुझे अच्छे से पता है। सोचो तीन दिन से वही सेम वाला शर्ट पहनकर, टी शर्ट पहनकर घूम रहा है, नहाता धोता भी नहीं है और ना ही ये जो है भाई मोबाइल की स्क्रीन जो है क्लीन करता रहेगा। तो वहाँ पे जो है मोबाइल चलाने को ये एकदम ही बहुत बड़ी अचीवमेंट मानता है कि फ्रेंड बहुत मज़ा आता है, कौन कौन ऐसा करता है कमेंट में बताइएगा। हाँ ज़रूर सेठ जी, यही तो काम है सबका, कमेंट में आपकी बातें सुनकर, आपकी बातों से एग्री करके लोग जो है अपनी वैलिडेशन देंगे और आपसे वैलिडेशन लेंगे, यही तो काम है ना सेठ जी, यही काम है। तो भाई चांस ही नहीं है कि भालू को पता नहीं था, वो रेडी होकर वहां पे बैठी थी, उसको अच्छे से पता है गुटखा किंग वहां पे गया और मोबाइल लेके गया है। फिर कैसे बहाना दे दिया। ये बहुत झूठ बोलती है, आज मुझे कंफर्म हो गया कि कितनी झूठी औरत है। मतलब मुझे लगता था कि जनाब और मैडम झूठ बोलते हैं, जब वो अवार्ड खरीदा था ना रमजान में उसने, मुझे लगा वो दोनों झूठे हैं, लेकिन ये औरत भी महा झूठी है, इसको शर्म नहीं आती, ये, ये जो है ना कॉन्फिडेंटली झूठ बोलती है। क्या बहाना मारा, उसको पता था कि मैं हम लोग ये क्वेश्चन उठाएंगे कि भाई अगर तुमने पता नहीं कि तुम्हारा बेबी कहाँ गया तो तुम्हें कैसे पता चला कि मोबाइल चला रहा है। तो कहती है कि आवाज़ अंदर से आ रही थी। अगर वॉशरूम का दरवाज़ा बंद है ना तो आवाज़ नहीं आती है उस दरवाजे से, वो कोई वो जो पहले के ज़माने का दरवाज़ा नहीं है, वो भारी दरवाज़ा रहता है, वहाँ बाहर से आवाज़ें नहीं आती है। प्लस गुटखा किंग जो है वो अंदर तक घुस गई, सोचो अंदर तक घुस गई वो जो है डोर ओपन करके कि भाई क्या कर, अरे भाई वॉशरूम में कोई क्या कर, कर सकता है, सुसु पोटी, अब तुम वो भी दिखाओगी, वो इसका बस चले ना तो रिव्यू भी ले ले गुटखा किंग की पोटी का। देखो फ्रेंड्स ये कलर की और इस शेप की पोटी है, आप भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपके कौन से कलर की होती है फ्रेंड्स। अब इसमें क्या ही शर्माने वाली बात है, हर कोई करता है। फिर ये बहाना भी दे देगी, ये इसका एक्सप्लेनेशन ऐसा ही रहता है ना कि इसमें क्या ही फर्क पड़ता है, हंसते हंसते बता देती है।
ताकि वो जितने पुराने पाप है वो धुल जाए, है ना। आ, अम्मी को क्या बोल रही थी, हे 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 अम्मी सब लोग तो बोल रहे थे कि हम बच्चा भी नहीं संभाल पाएंगे। इसकी माँ को बड़ा गुस्सा आ रहा है सब लोगों पे, लेकिन वो ड्रामेबाजी भी तो करनी है जगत अम्मी बनने की, कि भाई नहीं, एक तो अम्मी का दिल तो एकदम बड़ा है, एकदम साफ है, वो बुरा बोल ही नहीं सकती, इसलिए कंट्रोल कर दिया अम्मी ने। कट लगा हुआ है, अम्मी ने बहुत कुछ बोला था लेकिन कट मारा हुआ है भालू अप्पी ने, वो पार्ट एडिट कर दिया था कि अम्मी बुरी ना दिखे। तो कहती है बेबी क्या कर रहे हो, बेबी क्या कर रहे हो। मैंने बोला था ना ये संभावना और अविनाश के व्लॉग देखती है, गुटखा किंग अविनाश को कॉपी करता है और ये संभावना को, संभावना अपने पति को बेबी बेबी करती रहती है, तो ये भी बेबी बेबी बोल रही थी ना। तो संभावना अच्छी लगती है बेबी बोलते वक्त, क्योंकि भाई एक फोर्टी प्लस लेडी जो है अपने थर्टी फाइव समथिंग पति को बेबी बेबी बोले, ठीक है तुम पर्सनल में जो भी बोलो, इंटरनेट पे सुनने में बहुत क्रिंज लगता है ना। तो संभावना को बेबी सूट करता ना ही इसको बेबी सूट करता। बेबी बेबी ये क्या बचकानी हरकत है। अरे भाई तुम दोनों खूब रोमांस करो कैमरा ऑफ करके, ये क्या बेशर्मी जो है दिखाते रहती है। और वॉशरूम के अंदर इंसान क्या ही कर सकता है, है ना, सुसु पोटी कर सकता है, तो उसने बात वो दरवाजा तक खोल दिया, बाप रे, मतलब छी कितनी गंदी औरत है ये, कितनी गंदी औरत है। क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, वहां पे दांडिया खेल रहा है, जा तू भी खेल। अच्छा ये गुटखा वैसे नल्ला रहता है, ठीक है, जब देखो तब खाना बाहर खाने के लिए रेडी रहता है, घूमने के लिए रेडी रहता है, लेकिन एक बात आप नोटिस करना, जब भी जनाब मैडम से रिलेटेड कुछ होता है ना, गुटखा रेस्टोरेंट के काम में बिजी हो जाता है। जब मैडम के वहाँ पे ना फोटोशूट होना था ना, तो गुटखा किंग बिजी हो गया था, जबकि भालू जब आई ना तो दोनों घूमने चले गए हैं। आज भी जब जनाब और मैडम के यहाँ पे लंच पे या डिनर पे जाना था, डिनर पे ही जाना था शायद से, उस टाइम पे भी जो है गुटखा किंग को इमरजेंसी में काम आ गया, फिर आ गया और फिर दोनों जो है डेट पे चले गए नान के साथ। तो गुटखा किंग जानबूझकर जो है ना भाई भाभी के वहाँ ज़्यादा नहीं जाता है, क्योंकि वो दिखाना चाहते हैं कि वो बहुत बिजी है और बिजनेसमैन बन गया है, अब वो नल्ला नहीं रहा, निकम्मा नहीं रहा, जो कि भाई भाभी को लगता था कि निकम्मा है, और लगता क्या था, है, है ही भाई ये निकम्मा, ये जो अपने दम पे थोड़ी इसने कुछ किया है, भालू अप्पी के दम पे। और क्या बोल रहा था, आप लोग जाओ खाली औरतों का ही सामान भेजते हो, लड़कियों का ही, मेरे लिए नहीं भेजा, मेरा रेस्टोरेंट है, मैं भी तो रेस्टोरेंट में काम करता हूँ, मेरे लिए कुछ क्यों नहीं भेजा आप लोगों ने। अरे सेठ जी आप खाली, मैं बोली तो खुश, खुशामदीद नाम का खिलौना दिया गया है ताकि आप वहाँ पे टिके रहो, है ना, घर जाने के लिए जिद ना करो, आप ही तो दुल्हनिया हो, भालू अप्पी की दुल्हनिया। देखो मैं दुल्हनिया नहीं हूँ, मैं बहुत बड़ा मास्टरमाइंड हूँ, मैंने सब कुछ करा लिया है, मेरे नाम पे है, मैं खुश हूँ, मेरे घर वाले खुश है, और मैंने मैं मैं प्यारू का रिचार्ज कराया था, मानती हो कि नहीं प्यारू? हाँ फ्रेंड्स, जब कोई हमारा साथ नहीं दे रहा था, हमें ऑटो से जाना पड़ता था, मोहब्बत के खातिर उन्होंने रिचार्ज कराया था, उस रिचार्ज की आज भी हमें कीमत चुकानी पड़ रही है, वो बात अलग है, लेकिन फ्रेंड्स हूँ, आप मेरे प्यारू खरगोश के बारे में ऐसी बात मत करिए। ओके टाटू, हम रेस्टोरेंट जाना है खाना खाने के लिए। मुझे लगे भूख, मुझे भी खाना है। हाँ तुझे तो यही हमेशा भूखी लगी रहती है, निकम्मा आदमी, चुप कर। हाँ, देखो प्यारो, अब हम बता देंगे सबको, अब ये पार्ट हम ट्रिम कर देंगे, हम एडिटर हैं।
अच्छा माँ बेटी की नौटंकियाँ देखी? इसकी भाभी को भी नहीं पता था कि ये जो है, ये इसकी माँ कितनी बड़ी कलाकार है भाई। भालू पिना बोले थे कि फ्रेंड्स हम आए थे, बेबी रू सो रहा था, जब उठेंगे तो कल मिल लेंगे फ्रेंड्स, है ना भाभी? बेबी रू सो रहा था ना। अरे भाई रात को सोएगा ही ना, बच्चा है वो, तुम्हारी तरह एक एक बजे तक थोड़ी ना उठा रहेगा। तो उसकी अम्मी ना जब तक वो बोल रही थी कि बेबी रू सो रहा था सुबह मिलेंगे, तब तक उसने कुछ नहीं किया। जैसे ही भाभी पे कैमरा गया, शर्मिली ने चुम्मा चाटी करना शुरू कर दिया अपनी बहू रानी को कि देखो मैं कितना प्यार करती हूँ अपनी बहू से। आ पता है शर्मिली जी कितना प्यार करती हूँ तुम अपनी बहू से। तो देख रहे हो कितनी ज्यादा नौटंकी बाज है, जैसी ये औरत है वैसी इसकी माँ है, महानौटंकी। जैसी ये नौटंकी वैसे वो महानौटंकी। अच्छा उसके बाद ना वो रेस्टोरेंट में जाती है, तो रेस्टोरेंट में ना डीप क्लीनिंग हो रही थी क्योंकि बहुत गंध आ रही थी वहाँ पे, गटर है आसपास और एक तो क्लीनिंग हो नहीं रही होंगी शायद से। सिंक में भी मैंने सुना था कि लाल लाल पान की पिचकारियाँ और बहुत कुछ होता था, तो डीप क्लीनिंग हुई थी रेस्टोरेंट की। अच्छा इसके पास घर का इंटीरियर कराने के पैसे हैं, नई गाड़ी लेने के पैसे हैं, हर एक चीज़ के पैसे हैं, लेकिन दोनों पति पत्नी ना वो टेबल जो है वो दूसरी जगह शिफ्ट कर रहे थे और खाली वही काम किया था, मुझे पता है, लेकिन रिकॉर्ड करवा रही थी ताकि ना वो जो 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 उनके फैंस हैं वो इमोशनली इमोशनली ब्लैकमेल कर पाए उनको, है ना, कि देखो हम इतनी मेहनत कर रहे थे, आप आओ खाना खाने, हम भी मिलेंगे, हमारे साथ फोटो भी खिंचवा लेना आप लोग, है ना। वैसे वो दो लेडी गई थी जो कि रोने लगी भालू अप्पी को देखकर। भाई क्यों रोने लगते हैं मुझे समझ नहीं आता है। वो कोई संत महात्मा है या सूफी संत है, उसने ऐसा क्या किया है समाज के हित के लिए, कुछ ऐसा काम किया है? क्या सीखे आप उसको देखकर, क्या सीखे? खाली शॉपिंग करना, दूसरों कांस्टेंट कंपैरिजन ही किया होगा, अभी भी लोग कर रहे हैं। कमेंट सेक्शन में <laughs> आज आपको एक पॉजिटिव कमेंट नहीं मिलेगा, क्यों? क्या लोग उससे जलते हैं? बिल्कुल भी नहीं। लेकिन ये कैसा कंटेंट है भाई? कंटेंट के लिए जो है साल में हर साल रिनोवेशन होता है इसके घर पे, तो कौन सा नॉर्मल इंसान जो है वो हर साल रिनोवेशन करता है? कौन सा मिडिल क्लास इंसान रिलेट नहीं कर पा रहे हैं? लोगों ने इसको इसलिए देखना शुरू किया था कि एक सिंपल सी जो है ना, सिंपल स्वीट फैमिली थी जो कि एकदम हम्बल थी, लेकिन अब ना तो ये लोग सिंपल रहे हैं ना ही स्वीट है, अब खाली दिखावे पे ही आगे पूरी ज़िंदगी दिखावा है। हाँ वो रिनोवेशन और गाड़ी का भी मैं आपको बताऊंगी कि वो क्यों जो है वो लोग ले रहे हैं, ठीक है। हाँ तो मैं ये बोल रही थी कि वो रोने लगे, अरे भाई क्यों, इसने क्या किया है? इसने खुद के लिए ही किया है जो किया है, अच्छा ठीक है, रेस्टोरेंट, घर, ए टू जेड आपके लिए क्या किया है। और जानबूझ के ओवर प्राइस रेस्टोरेंट ओपन किया है, रेस्टोरेंट की प्राइस इतनी ज़्यादा ओवर प्राइस रखी है क्योंकि उसको पता है कि उसके जो फैंस है उससे मिलने की लालच में आएंगे ही आएंगे। और भाई जितना भी रखे, जितना मर्जी, जैसा टेस्ट हो, जैसा खाना हो, वो देंगे ही, दो ढाई हज़ार का बिल तो बनेगा ही, तो इसका तो फ़ायदा ही है ना। ये फ़ोटो तब दे रही जब आप वहाँ पे खाना खा रहे हो, तो ऐसा दिमाग होता है भाई। इसने खूब अच्छे से दिमाग लगाया, वहाँ पे भी आपको फ्री में नहीं मिलेगा कुछ, आड़े टेढ़े प्रोडक्ट प्रमोट करना। इसने क्या किया है सोसाइटी के लिए, समाज के लिए, जो आप रोने लगते हो भाई? कैसे ही लोग हैं, कौन लोग हैं पता नहीं। और भालू अपी पकड़ी गई, ट्रेडमिल जब हटानी थी तब उससे हट नहीं पा रही थी, और रुखसाना बाजी और कृष्णा ने हटाई, जो कि दुबला पतला है, तो एकदम कमज़ोर है भालू, भालू तो 120-30 किलो की आसानी से होगी, तो तब उससे हिल नहीं रही थी। और टेबल जो है वो अच्छे से जो है पहलवान की तरह उठा लिया दोनों पति पत्नी ने, वाह।
ताकि महान दिखे है ना कि देखो ये दोनों कर रहे हैं। अरे भाई तुम गाड़ी ले सकते हो, रिनोवेशन करा सकते हो, तो तुम्हें बर्तन क्यों धोने पड़ रहे हैं? तुम प्रॉपर स्टाफ में जो है हायर कर लो ना। हाँ, स्टाफ मेंबर बढ़ा दो, क्यों नहीं बढ़ा रहे हो? अब तुम खाली पाँच छः लोग रखते हो अपने रेस्टोरेंट में और फिर बोलते हो कि मुझे बर्तन धोना पड़ रहा है। अरे भाई अच्छे से स्टाफ अगर हायर कर लोगे ना, बर्तन नहीं धोने पड़ते। लेकिन दिखाने के लिए कि देखो फ्रेंड्स हम लोग कितना स्ट्रगल कर रहे हैं। बेन स्ट्रगल क्या होता है तुझे कुछ पता नहीं ज़िंदगी में। तो बालों पे ये नौटंकी ड्रामा करने के बजाय जो है रेस्टोरेंट की हाइजीन पे ध्यान दो। रेस्टोरेंट में जो खाना बेच रहे हो उसके टेस्ट पर ध्यान दो, क्योंकि जितने भी मैंने देखे हैं ना रिव्यूज़, वहाँ पे सब लोग यही कंप्लेन कर रहे हैं कि रबड़ चबा रहे हैं, ऐसा फील होता है हमें। नॉनवेज में भी सेम चीज़ फील होती है और नूडल्स वगैरह में भी। तो वहाँ टेस्ट पर ध्यान दो, ना कि ये जो है सजावट धजावट पे ध्यान दो। लेकिन ये इसको यही अच्छा लगता है, फ्रेंड्स आप लोग जो है हमारे रेस्टोरेंट के इंटीरियर की तारीफ करते हो ना। अरे भाई रेस्टोरेंट इंटीरियर के लिए नहीं बनाया जाता है, वो खाने के लिए होता है। खाने की तारीफ क्यों नहीं कर रहे, खाने के बारे में क्यों लोग बुरा बोल रहे हैं? तो दिखावे पे ही ध्यान जो लोग देती है ज़्यादा, स्पेशली भालू गुटका। गुटका की <laughs> मुझे इतनी हंसी है, फ्रेंड यहाँ पे मेरा नाश्ता बना रहा है, भालू मेरे लिए नाश्ता बना रही है। मुझे पता ही था या तो ये ऑमलेट बनाएगी या तो चाय बना रही होगी। तो चाय बना रही थी, तो चाय जो है गुटका किंग के लिए नाश्ता है। मैदे के जो है टोस्ट वगैरह है वो गुटका किंग खाएगा। अब जिम जाते हैं फिर छोले भटूरे खाते हैं और मैदे वाले टोस्ट वगैरह खाते हैं। वाह, ये ऐसे बना जाता है, ऐसे बॉडी बनती है, ऐसे वजन घटाया जाता है, ठीक है। अगर आपका ट्रेनर जो है आपको डाइट चार्ट दे रहा है जहाँ पे ये सब नहीं आपको मेंशन कर रहा है, तो वो आपको गलत डाइट चार्ट जो है फॉलो करने के लिए बता रहा है, ठीक है। साफ दिल वाले लोग इस तरीके से अपना वजन घटाते हैं, ठीक है ना। और जितनी निकम्मी ये है वही अम्मी जान भी है। सोचो कि भाई यहाँ पे मुंबई में कैसा रहता है ना कि बहुत बड़ा सा पाँच दस लीटर का, पाँच लीटर का ज़्यादा से ज़्यादा टंका रहता है बहुत बड़ा, तो उसमें पानी भरा रहता है। हमारे यहाँ तो तीन टाइम पानी आता है, मॉर्निंग में, दोपहर में, इवनिंग में। तो पानी की ज़रूरत ही नहीं पड़ती बाल्टियाँ वगैरह भरने की, आप उसी में से यूज़ करो, ठीक है ना। नहाओ धो उसी में से यूज़ करो, खाली भी नहीं होता है। हम तो तीन बार आता है लेकिन एक बार ही हम लोग भरते, इतना खाली होता ही नहीं, क्योंकि हमारा जो टंका है बहुत बड़ा। तो इसकी मम्मी ना नल हमेशा खुला रखती है ताकि बाल्टियाँ भरती रहती है। अब जो बाल्टियाँ भर जाती है उसके बाद ना पानी वेस्ट होता है, वो नीचे गिरता रहता है। तो भालू अपनी अम्मी की अम्मी बनने के लिए, अरे अम्मी आप क्यों नल खुला रखते हो, पानी तो आता है ना, पानी नहीं आता क्या? तो, तो बड़े बहुत ही जो है नालायक चेहरे के साथ अम्मी बोले नहीं पानी आता है। अरे आंटी वैसे तो जगत अम्मी बनकर ज्ञान देती हो पूरी दुनिया को, और पानी कैसे जो है बर्बाद किया जाए ये सिखा रहे हो। कि, मतलब कितनी हिम्मत देखो भाई इसकी, एकदम नालायक चेहरे के साथ नहीं आता है पानी, नहीं आता है, सबको ही पता है पानी आता है, ठीक है। आप जहाँ रहते हो वहाँ बीएमसी का पानी आता है और तीन बार आता है। अच्छा उसके बाद जब वो लिफ्ट में थी ना तो बोलती फ्रेंड्स पापा मिल गए, मतलब पापा तो पापा मिल गए ऐसे बोल रही है जैसे बरसों बाद मिले और अजनबी की तरह मिले हो, अजनबी की तरह ही है वैसे। बालों पे को जब कंटेंट चाहिए होता है तभी पापा से मिलने जाती है।
है ना पापा, है ना पापा, वरना तो बोलती है कि फ्रेंड्स पापा को इतनी समझ नहीं, पापा को इतनी अकल नहीं, इतनी इसके अंदर अकल है कि अपने बाप के बारे में ऐसी बातें करती। अच्छा गुटखा किंग और भालू अपनी डेट पे जा रहे थे, तो गुटखा किंग कहता है फ्रेंड मैं आपको बोलूंगा आप अपनी बीवी को डेट पे लेकर जाया करो, लेकिन फ्रेंड सबके पति तुम्हारे तरह निकम्मे नहीं होते हैं, नाइन टू फाइव जॉब पे जाते हैं और हर रोज डेट पे जाना अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। तेरी तरह निकम्मे नहीं है ना सबके पति, और तेरी बीवी के तरह जो है हर, हर किसी की पत्नी जो है डिमांडिंग नहीं होती है, हर किसी को स्पेशल फील नहीं कराना होता, हर किसी का तरीका अलग अलग रहता है भाई। अब किसी को घर पे ही कैंडल लाइट डिनर करना अच्छा लगता है, किसी को अपने हस्बैंड के साथ टाइम स्पेंड करना अच्छा लगता है। इसकी बीवी तो मटीरियलिस्टिक है, मुंह फुला लेती अगर स्पेशल फील ना कराया जाए तो, कि भाई मेरी वजह से तू यहाँ है गोल्ड डिगर नल्ले, तो मुझे तो तुझे स्पेशल फील कराना ही पड़ेगा। तो गुटखा किंग ने बोला भी कि ब्रांड बालू की खुशी के लिए जाना पड़ता है, नहीं हमारी खुशी के नहीं, तुरंत मुकर गई। हम्म, देख रहे हो। और इसको भी पता है कि इसके रेस्टोरेंट का टेस्ट कैसा है, इसलिए हमेशा बाहर खाना खाने चले जाते हैं। अगर तुम्हारे रेस्टोरेंट का खाना इतना ही अच्छा है, शेफ भी है अच्छे, मतलब जो कुक वगैरह है वो अच्छे है, तो वहाँ पे क्यों नहीं बनवाते अपनी मनपसंद खाना? हम्म, सेलिब्रिटी लोग खुद जो है बाहर खाना खाने जाएंगे, लेकिन बाकियों को बोलेंगे कि हमारे रेस्टोरेंट में आना बहुत ही टेस्टी खाना है वगैरह वगैरह। अजीब पागल लोग हैं ये। अच्छा, भालू अप्पी जो है वापस से मर्सिडीज लेंगी और घर का रिनोवेशन भी कराएंगी, कंटेंट भी आएगा। पहली बात तो ये एग्री इसलिए इसने किया कि कंटेंट मेन तो कंटेंट है, अभी कंटेंट क्या ही बचा है, है ना। रेस्टोरेंट का हो गया, सब कुछ हो गया, त्योहार भी नहीं आ रहे, शादी भी अभी आने में टाइम है, तो वो कंटेंट बाद में मिलेगा, तो अब करे तो करे। दूसरा मैं आपको लॉजिकल रीज़न बताती हूँ कि ये जो गाड़ी खरीद रही है और जो रिनोवेशन करा रही है उसका रीज़न होता है टैक्स बेनिफिट। वैसे ओपनली बोलना नहीं चाहिए, लेकिन टैक्स बेनिफिट रहता है। इसने बोला था ना कि सीए से मिलने जा रही हूँ, तो ये ना फिर ये गाड़ी के जो ई एम आईज होंगे ना उसको एक्सपेंसेस में काउंट करा के उसको जो है फ़ायदा होता है टैक्स में, ठीक है ना। तो टैक्स बेनिफिट के लिए ये जो है ना वापस से गाड़ी ले रही है और अपने घर का रिनोवेशन भी करा रही है। इसने क्या बोला था कि फ्रेंड्स हम सीए साहब से मिलने जा रहे हैं, उन्होंने तो हमें इतनी लंबी लिस्ट हमें जो है थमा देंगे, ये कहाँ खर्चा किया था, वो कहाँ खर्चा किया था, सब बातों का हमें हिसाब देना पड़ता है फ्रेंड्सू। अब बोलना नहीं चाहिए, लेकिन जो सी एस रहता है ना, अगर आपके थोड़ा बहुत आप उनको अच्छे से मतलब पे कर दो ना, तो आपके हिसाब से वो सब मैनेज हो जाता है। तो ये इतना कमाती है ना, तो वो कम ही वो दिखाती होंगी, लेकिन जो उसने ट्रांजेक्शन किए हैं वो उसको बताने पड़ेंगे कि कहाँ कहाँ उसने पे क्या, क्या खर्चा किया वगैरह वगैरह। इसलिए इसको आलस आता है कि बैठना पड़ेगा। तो भाई शॉपिंग क्यों रोज़ रोज़ करती हो, उसके भी बिल्स होते हैं, वहाँ पे भी उसको फ़ायदा हो जाता है, शॉपिंग करती है उसमें भी। तो भालू अप्पी को ये दिमाग जो है वो सीए साहब ने दिया था कि गाड़ी ले लो।
ठीक है, ये ऐसे नहीं ले रही है। और दूसरा कि भाई गुटका किंग को थार चाहिए थी, प्राण मुझे थार चाहिए, लेकिन ये मैंने आपको तभी बोला था जब थार वाली बात आई थी ना, ये मर्सिडीज लेगी। थार में जो बोल रहे हैं ना ओपन रूफ होगा वो नहीं होता है थार में, तो मर्सिडीज ही लेंगी, क्योंकि जब वो भालू भालोपी भाभी को देखती है ना, ये जलबुन के राख होती है कि भाभी और उसकी अम्मी जो है, मम्मी यानी अम्मी तो उसकी है, भाभी की मम्मी और भाभी मर्सिडीज में बैठ के जाते हैं। मैं कुछ कम हूँ क्या, मैं भी तो कमाती हूँ, मैं भी तो भाभी से ज़्यादा कमाती हूँ, तो मैं मर्सिडीज़ क्यों नहीं अफोर्ड कर सकती हूँ, मैं लूँगी मर्सिडीज़। मैं तभी बोली थी ये लेंगी मर्सिडीज़, या तो बीएमडब्ल्यू या तो मर्सिडीज़, दो गाड़ी है उनके पास। भालू अपी दोनों में से लेंगी। फिर बोलेंगी कि फ्रेंड हमने तो अपने पूरे ज़िंदगी के जमा पूंजी लगा दी है रेस्टोरेंट में, हम रेस्टोरेंट में जमा पूंजी ज़िंदगी भर की लगा ली, लेकिन वैसे पैसे है इन दोनों के पास मर्सिडीज़ खरीदने के, रिनोवेशन कराने के। किसको गधा बनाते ये लोग, किसे बेवकूफ़ बनाते हैं, मुझे समझ नहीं आता है। क्या कहती है फ्रेंड्स, तीन साल होने के लिए होने को आ गए हैं हमारी फॉर्च्यूनर को, खूब हमने यूज़ कर लिया है, तो हमें जो है नई गाड़ी लेनी पड़ेगी, क्या करें फ्रेंड्स। अरे बाप रे बाप, देख रहे हो अमीरी इसकी, बिहेव तो ऐसे कर रही है जैसे राजा रजवाड़ों के खानदान से है, और हर तीन साल से ये नई गाड़ी जो है बदलती रहती है। अरे भाई अगर यूट्यूब बैन हो गया ना तो तो समझ आ जाएगा कि तुम कितने साल गाड़ियाँ चलाती हो। अब जो ये फॉर्च्यूनर है ना, दस पंद्रह साल चला लेती थी। इसकी माँ ने पहली बार समझदारी की बात की कि भाई आपकी पहली गाड़ी जो होती है ना, वो उसके साथ आपकी इमोशनल अटैचमेंट रहती है। वैसे तो खाला के घर के लिए ये बोली थी कि हमारी मेमोरीज थी, हमारी बहुत ज़्यादा यादें थी, हमें अच्छा नहीं लगा, उन्होंने जो है छत पे जो है नया रूम बना दिया। वहां पे तुझे बड़ा समझ आ रहा था, अब जो है ये बात समझ नहीं आती कि मेमोरीज भी हो सकती है। तो इसका जो है ना अपनी हिसाब से जो है इसकी मेमोरीज होती है। अब इसको गाड़ी बदलनी है क्योंकि गुटका सेट को ये गाड़ी जम नहीं रही है और पार्किंग के इश्यूज होते हैं फॉर्च्यूनर को, आप हर जगह पे पार्क नहीं कर सकते, बहुत बड़ी गाड़ी है। तीन दिन तीन साल में जो है इसने खटारा बना दिया फॉर्च्यूनर को। ये गाड़ी ना अगर आप अच्छे से मेंटेन करके रखो, सर्विसिंग कराते रहो, तो आराम से ये बारह तेरह साल चल जाती है, बारह तेरह साल चल जाती है ये गाड़ी। लेकिन भालू ने जो है तीन साल में ही जो है इसको खटारा बना दिया फॉर्च्यूनर को, आवाज़ निकालने लग गई। तो मॉरल ऑफ the story ये है कि कंटेंट, दूसरा ये है भाभी के साथ कंपटीशन, इससे देखा नहीं जाता कि भाभी जो है इस बात में आगे है। इसका बस चले ना तो वो बच्चे के मामले में कर भी रही है कंपटीशन। भाभी को बेटा हो गया तो मैं क्यों माँ नहीं बनूं, इसलिए तो कंपटीशन तब से कर रही थी जब उसकी भाभी प्रेग्नेंट थी, लेकिन अफसोस कि वो नहीं बन पाई, अफसोस। अच्छा उसके बाद क्या कहती है, फ्रेंड्स हम जो है रिजा के ईयरफोन तो हमारे पास ही थे ईयरपोड्स, लेकिन हमने उसके साथ प्रैंक किया था। चल झूठी औरत, देखो कितना झूठ बोलती है ये, कितना झूठ बोलती है। एयरपोर्ट जो है तुम जिम पे ही भूल गई थी, लेकिन जिम वालों ने वापस आ दे दिए तुझे कि यहाँ पे पड़े थे ऐसा करके। लेकिन क्योंकि इसको ना लापरवाह है, बहुत सारी गालियाँ पड़ी थी, तो अपने आप को एकदम कि नहीं वो बहुत ज़्यादा जो है ना संभाल के सब चीज़ें करती है, ऐसा दिखाने के लिए जो है ना इसने नौटंकी करी कि मैं तो प्रैंक करी थी। अरे भाई तुम जब भी प्रैंक करती हो ना, तुम लिख देती हो। वहाँ पे जो तुम्हारे एक्सप्रेशन थे ना, तुम्हारे और गुटका किंग के जो सड़ा हुआ मुँह बनाया था, वो क्लियरली बता रहा था कि वो प्रैंक नहीं था। सच में तुम भूल गई थी, लेकिन तुम्हें जो गालियाँ पड़ी ना, तुम अपने आप को जिम्मेदार दिखाने के लिए नौटंकी कर रही है कि भाई वो तो प्रैंक था। किसे बेवकूफ़ बना रही हो झूठी औरत? तो ये इतना झूठ बोलती है, ये भी झूठी है भाई, ये झूठ बोलती है, खुलेआम झूठ बोलती है, इसको शर्म भी नहीं आती झूठ बोलते हुए। और कहती है कि फ्रेंड्स हम जो है ना सेलो में इसलिए स्पा नहीं कराते क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे लोग होते हैं। झूठी में तो करा लिया था तुमने हेयर ट्रीटमेंट, हाँ तब तो थे, तो, तब तो वहाँ पे भी बहुत सारे लोग थे, तो क्यों नहीं कराती वहाँ पे? क्योंकि उस टाइम पे ना भाभी की मेहरबानी से करवाया था, भाभी ने जो है पैसे दिए थे, या तो भाई वो स्पॉन्सर्ड था, स्पॉन्सर्ड ही था, तो स्पॉन्सर्ड किया गया था झूठीस की तरफ से, इसलिए वहाँ पे चलता है। अब कोई अगर स्पॉन्सर्ड नहीं करता भालू अप्पी को, तो ऐसे ही जो है ना घर गत्थू प्रोडक्ट को यूज़ करके वो कर लेती है घर पे स्पा। कितनी नौटंकी है, सीधी सादी बनेगी मासूम सी की, वो अपने बाल नहीं दिखाती, जबकि दिन में चालीस बार दुपट्टा सेट करती रहती है, बाल क्लियरली दिखते हैं, है ना, गंजापन जो है वो दिख जाता है, लेकिन फ्रेंड्स के सामने मासूम तो बनना ही है भालू अप्पी को। अब रेडी रहिएगा। देखिए घर वालों को भी नहीं बताती है कि नहीं वो कंटेंट है, हम तुम्हें नहीं बता सकते हैं कि जो है कौन सी गाड़ी है, वो तुम ब्लॉग में देख लेना। बाप रे। और ये अपनापन को लेकर और रिश्तों को लेकर ज्ञान देते हैं, जो कि अपने घर वालों को नहीं बता सकते कि भाई क्या है, वो कंटेंट है एक्सक्लूसिव, मैं तुम्हें नहीं बता सकती। तो ऐसे तो ये लोग हैं। चलिए जी, फिलहाल के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पॉडकास्ट में, अपना ध्यान रखेगा, बाय बाय।